पानी लगभग हर जगह है, मिट्टी की नमी से बर्फीली चोटियों और हमारे शरीर के अंदर की कोशिकाओं तक। स्थान, फैट इंडेक्स, आयु और लिंग पर निर्भर करते हुए औसत मनुष्य 55 से 60 प्रतिशत पानी होता है। जन्म के समय मानव शिशुओं में और भी ज्यादा पानी होता है। 75 प्रतिशत पानी के साथ वे मछली की तरह होते हैं, पर उनके पहले जन्मदिन तक उनके पानी की मात्रा गिरकर पैंसठ प्रतिशत हो जाती है। तो हमारे शरीर में पानी की क्या भूमिका है और हमें स्वस्थ रहने के लिए कितना पानी पीना चाहिए? हमारे शरीर का पानी जोड़ों को कुशन और लुब्रिकेट, तापमान का नियंत्रण और मस्तिष्क और मेरु रज्जु का पोषण करता है। पानी केवल हमारे खून में ही नहीं होता है। वयस्क का दिमाग और हृदय लगभग तीन चौथाई पानी होता है। ये लगभग एक केले में मौजूद नमी की मात्रा के बराबर है। फेफड़े तिरासी प्रतिशत पर सेब के समान होते हैं और यहाँ तक कि सूखी प्रतीत होने वाली मानव हड्डियों में भी इकतीस प्रतिशत पानी होता है। यदि हम मूल रूप से पानी से बने हैं और पानी से घिरे हैं, तो हमें इतना पानी पीने की क्यों जरूरत है? हर दिन हम अपने पसीने, पेशाब और शौच गतिविधियों में और सांस लेने तक से दो से तीन लीटर पानी का त्याग करते हैं। जबकि ये प्रकार्य हमारे जीवित रहने के लिए आवश्यक है, हमें तरल की हानि पूरी करनी पड़ती है। डिहाइड्रेशन और ओवरहाइड्रेशन से बचने के लिए संतुलित जल स्तर जरूरी है, क्योंकि दोनों ही स्वास्थ्य पर बुरा प्रभाव डाल सकते हैं। कम पानी के स्तर का पहली बार पता चलने पर मस्तिष्क के हाइपोथैलेमस में संवेदी रिसेप्टर्स एंटीडाययूरेटिक हार्मोन की रिहाई का संकेत देते हैं। जब ये गुर्दे तक पहुंचता है तो ये एक्वापोरिन बनाता है, विशेष चैनल जो रक्त को अधिक पानी को अवशोषित करने और बनाए रखने में सक्षम बनाता है, जिससे केंद्रित गहरे रंग का मूत्र होता है। बढ़े हुए निर्जलीकरण से ऊर्जा, मनोदशा, त्वचा की नमी और रक्तचाप में उल्लेखनीय गिरावट के साथ-साथ संज्ञानात्मक हानि के लक्षण भी हो सकते हैं। एक निर्जलित मस्तिष्क सामान्य मस्तिष्क के समान ही कार्य करने के लिए अधिक मेहनत करता है और पानी की कमी के कारण ये अस्थायी रूप से सिकुड़ भी जाता है। अति जलयोजन या हाइपोनेट्रीमिया आमतौर पर कम समय में पानी की अधिक खपत के कारण होता है। अत्यधिक शारीरिक परिस्थितियों में जल स्तर को विनियमित करने में जटिलताओं के कारण एथलीट अक्सर अति हाइड्रेशन के शिकार होते हैं, जबकि निर्जलित मस्तिष्क एंटीडाययूरेटिक हार्मोन का उत्पादन बढ़ाता है। अति हाइड्रेटेड मस्तिष्क इसे रक्त में छोड़ना धीमा कर देता है या बंद भी कर देता है।
शरीर में सोडियम इलेक्ट्रोलाइट्स पतले हो जाते हैं, जिससे कोशिकाएं सूज जाती हैं। गंभीर मामलों में गुर्दे पतले मूत्र की परिणामी मात्रा को सहन नहीं कर पाते हैं, तब पानी का नशा होता है, जो संभवतः सिरदर्द, उल्टी और दुर्लभ मामलों में दौरे या मृत्यु का कारण बनता है। लेकिन ये काफी चरम स्थिति है। हम में से उन लोगों के लिए एक अच्छी तरह से हाइड्रेटेड प्रणाली बनाए रखना आसान होता है, जो स्वच्छ पीने के पानी तक पहुंच पाने के लिए भाग्यशाली होते हैं। लंबे समय से लोग कहते आए हैं कि हमें दिन भर में आठ गिलास पानी पीना चाहिए। इस अनुमान को अब और परिष्कृत कर दिया गया है। अब माना जाता है कि पिए जाने वाले पानी की मात्रा हमारे वजन और वातावरण पर निर्भर है। सुझाई गई दैनिक मात्रा पुरुषों के लिए 2.5 से 3.7 लीटर पानी और महिलाओं के लिए लगभग 2 से 2.7 लीटर के बीच होता है। ये सीमा अगर हम स्वस्थ, सक्रिय, बूढ़े या अधिक गर्म हैं तो ऊपर या नीचे हो जाती है, जबकि पानी सबसे स्वास्थ्यप्रद हाइड्रेटर है। अन्य पेय पदार्थ, यहाँ तक कि कॉफी या चाय जैसे कैफीन वाले भी तरल पदार्थों की भरपाई करते हैं और भोजन में मौजूद पानी हमारे दैनिक जल सेवन के पांचवें भाग की पूर्ति करता है। स्ट्रॉबेरी, ककड़ी और ब्रोकली जैसे फल और सब्जियां 90 प्रतिशत पानी हैं और मूल्यवान पोषक तत्वों और रेशे के अलावा तरल के सेवन में योगदान कर सकती हैं। पर्याप्त पानी पीने के दीर्घावधि लाभ भी हैं। सही हाइड्रेशन स्ट्रोक की संभावना कम, डायबिटीज को मैनेज करने में मदद और कुछ प्रकार के कैंसर के जोखिम को कम कर सकता है। चाहे कुछ भी हो, सही मात्रा में तरल पदार्थ लेने से आप दिन प्रतिदिन कैसा महसूस करेंगे, सोचेंगे और कैसे कार्य करेंगे, इसमें बहुत बड़ा अंतर आता है। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके ज्ञान की अपनी प्यास बुझाएं। आप ये जानकर अचंभित होंगे कि आप कितना सीख लेते हैं।